Hello, this is Abhishek Chauhan and let's welcome on our news portal Let's Focus. Kanpur के चौबेपुर में हुई मुठभेड़ में शहीद पुलिसकर्मियों की शहादत का बदला लेने के लिए कानपुर प्रशासन ने कुख्यात अपराधी विकास दुबे के घर को चंद मिनटों में ही, जैसा कि हम जानते हैं, तहस नहस कर दिया था। विकास के घर को उसी जेसीबी से तोड़ा गया जिसने गुरुवार रात को पुलिस की गाड़ियों का रास्ता रोका था। पुलिस ने लग्जरी कारों को भी नष्ट कर दिया था। बता दें कि गुरुवार देर रात विकास दुबे को पकड़ने गई टीम पर Bikru gaaon में बदमाशों ने चारों ओर से घेर कर हमला कर दिया था, जिसमें एक सीओ सहित आठ पुलिसकर्मी शहीद हो गए थे। सीएम योगी ने भी इस मामले में अपराधियों पर जल्द से जल्द कार्रवाई करने के आदेश दिए हैं। आपको बता दें कि विकास दुबे चार दिन बाद भी पुलिस की गिरफ्त से बाहर हैं और यही नहीं, अब पुलिस ने विकास दुबे के ऊपर ढाई लाख का इनाम भी घोषित कर दिया है। यूपी पुलिस ने विकास की तलाश में 40 टीमें गठित की हैं। इसके अलावा एसटीएफ भी अलग अलग जगह दबिश दे रही है। यूपी नेपाल सीमा के अलावा यूपी एमपी और यूपी राजस्थान सीमा पर भी गश्त बढ़ा दी गई है। हिस्ट्रीशीटर विकास दुबे पर अब पुलिस ने ढाई लाख रुपए का इनाम घोषित किया है। इसके अलावा पूरे प्रदेश के टोल नाकों पर उसके पोस्टर भी लगाए गए हैं। मामले में अब तक चार पुलिसकर्मी निलंबित किए जा चुके हैं। आपको बता दें कि शहीद हुए सीओ देवेंद्र मिश्रा ने मार्च में एक चिट्ठी एसएसपी कानपुर को दी थी, जिसमें लिखा गया था कि आरोपी एसओ विनय तिवारी पर कार्रवाई नहीं की गई तो ये फ्यूचर में एक बड़ी घटना के रूप में सबके सामने आएगा और वही हुआ। फिलहाल अभी ये नहीं कहा जा सकता कि आखिर कानपुर पुलिस, फिलहाल ये नहीं कहा जा सकता कि आखिर ये चिट्ठी उनके ऊपर क्यों लिखी गई और अगर लिखी गई है तो अब तक उन पर कोई कार्रवाई क्यों नहीं की गई। फिलहाल वहीं विकास दुबे पर इनाम राशि को बढ़ाकर ढाई लाख रुपए कर दिया गया है। पुलिस की सर्विलांस टीमें दुबे के करीबियों के मोबाइल का लगातार सर्विलांस कर रही हैं और उससे कोई भी नाता रखने वाला हर व्यक्ति पुलिस की राडार पर है। सो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको आने वाली अपडेशंस मिलती रहे। Till then let's focus.